गाडिया जब नहीं होती है तो एकदम साफ सुत्री और चमतगार दिखाई देती है लेकिन जैसे जैसे पुरानी होती जाती है या अधिक इस्तमाल में लाई जाती है तो उसमें विबिन प्रकार की गंदिगी जमने लगती है ऐसे मैं कार मालिक को सशर और गार फंपर वोश नहीं उसकार अन्य जगहों की तुल्णा में की उसे जाते है जानते हैं कि कैसे आप गाडिया धूने का व्यापार शुरू कर सकते हैं जिससे आप कर सकते हर महीं ने अच्छी खासी कम है बिजनेस चाहे कार वाशिंग का हो या किसी भी चीज़ का हो एक सफल बिजनेस के लिए उसकी योजना बनाना बहुत ज़रूरी है अगर आपने बिना प्लैनिंग के काम शुरू किया तो आपका कारे ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है जिसके चलते आपका समय और धन दोनों का घाटा होने का खत्रा रहते है उसी प्रकार कार वाशिंग के बिजनेस में भी आपको एक अच्छी सी योजना या प्लैनिंग बना लेनी चाहिए जिससे आप ये तैय कर सकें कि आपके बिजनेस में कितने पैसे लगेंगे आप किस जगह पर ये बिजनेस करेंगे आपको किन-किन चीजों की आवशकता होगी और आपको अपनी शॉप में कितने लोगों को काम पर रखना है ये सब कुछ आपको एक जगह पर लिखके इसकी सही से योजना तैयार करनी होगी अब कैसे किया जाता है कार धोने का काम तो कार धोने का काम दो प्रकार से होता है पहला लेबर के द्वारा और दूसरा मशीन के द्वारा Car washing के business में लोग अपनी दुकानों पर मशीने तो रखते ही हैं साथी में कुछ labor को भी रखते हैं जो machine के द्वारा उन गाडीयों को धोकर अच्छे से साफ कर सकते हैं अब कहां कहां कर सकते हैं Car washing business तो Car washing business आप कहीं भी कर सकते हैं लेकिन अब गाउं में भी कारें बहुत तेजी से बढ़ने लगे तो आप अगर किसी गाउं या किसी कस्बे में बिजनेस खोलने का सोच रहे हैं तो वहाँ पर भी आप यह बिजनेस शुरू करते हैं तो इससे अच्छी कोई बात होई नहीं सकती क्योंकि हाइवे से जादा कार वाश बुजनिस के लिए क्या क्या संसाधन जरूर यह यदि आप कार वास बुजेस्स शुरू करने की से तो उसके LX पहले कार वाश करने के लिए जगर दूसरा उसके पानी, तीसरा मशीन, चौथा कार पॉलिश, पाचवा कार वाशिंग शेंपू, छटा पाइप, साथवा तॉलिया, आठवा स्पंच, अब कार वाशिंग बिजनेस में कितनी जगह की जरुवत पड़ेगी, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि कार वाशिंग बिजने की जरुवत पड़ेगी, क्योंकि कार दोने के लिए आपको कार के लिए एक फांडेशन बनाना होगा, जिसमें आप कार को खड़ा करके उसे वाश कर सकें, वहीं बाइक रखने के लिए भी आपको एक जगह चाहिए, साथ ही उपकरणों को रखने के लिए भी आपको जगह की आवशक्ता नहीं पड़ती, इसलिए इस काम को कोई भी कर सकते हैं, कितनी लागत है कार वोशिंग बिजनेस में, कितने पैसे खर्च करना है यह आपके बजट पर निर्भर करता है, आप चाहें तो कम से कम दाम की कार वोशिंग मशीन खरीद कर बिजनेस शुरू कर सकते जो कि आपको 30,000 से 1,000,000 रुपे तक की मिलती है वहीं आपको पानी और बिजली की व्योस्ता में 1,000,000 रुपे तक खर्च करने होंगे इसके अलावा छोटे मोटे उपकरण की जरुरत होगी इसके बाद आपको टोटल खर्च डेड़ से 2,000,000 तक हो जाता है इसमें आप शुरू कर सकती है अब अगला सवाल है कि क्या इसके लिए रेजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है तो किसी भी बिजनस को अगर आप एक बड़े पैमाने पर ले जाना चाहते हैं तो आपको कानूनी कारवाई पूरी करने ही जरूरी होती है उसी प्रकार गाडी धोने को यानि कि कारवाई बिजनस भी है जिसमें आपको कुछ लाइसेंस है पर्मीशन की जरूरत पर ते है जैसे स्थानीय प्रादिकार से रेजिस्ट्रेशन टैक्स रेजिस्ट्रेशन इत्याद अब car washing business में ध्यान देने वाली बातें क्या हैं तो पहली यह कि car washing business आपको ऐसी जगह पर खुलना चाहिए जहांपर अधिक से अधिक गाड़ियां आपको मिल सके accessible जगह हो जहांपर गाड़ियां आ सके जा सके आसानी से वैसे ज़्यादातर लोग इसे Car Repairing Center के आसपास ही खुलते हैं। भारत में Car से ज़्यादा बाइक की संख्या है। इसलिए जब भी आप Car Wash करने का बिजनेस शुरू करें तो बाइक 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 करने की सुविधा भी दें तब ही आपको लाव हो सकते हैं। अब Car Wash business का promotion कैसे करें। तो जब बात आती है कि इसके promotion कैसे किया जाए। क्योंकि business कोई भी हो। जब तक उसका promotion नहीं होता तब तक लोग उसके बारे में नहीं जान पाते हैं। तो बिजनेस आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि बिजनेस आगे आपको सफलता प्राप्त हो तो इसको promote करना होगा। इसके लिए आप online और offline दोनों तरीके से अपना सकते हैं। online में आप social networking sites का सहरा ले सकते हैं। और उसके अलावा आप Google पर अपनी shop register करें। ताक कोई भी अगर search करता है कि car washing near me या मुझे car washing करना है तो कहां करें। तो आ आपका नाम वहाँ पर आ जाए। आजपास की जितने भी लोग search करें तो आपका नाम सबसे उपर आना चाहिए। उसके अलावा आप हर व्यक्ति से कहिए जो भी car wash करवाने आ रहा है कि आप हमें अच्छे सचे reviews दें। क्योंकि जितने आपके reviews अच्छे होंगे उसी साथी